ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube Channel पर। आज मैं आपको सोमवती अमावस्या के बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, सोमवती अमावस्या पर बन रहा है महादुर्लभ संयोग। इस बार सोमवती अमावस्या पर तीन ऐसे योग बन रहे हैं जिसकी वजह से आपकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होगी और कई राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के साथ साथ उपाय भी बताऊंगा जिससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि अमावस्या का महत्व क्या है। देखो, अमावस्या का जो दिन होता है वो पितरों का दिन होता है। पितृ अगर आपसे रुष्ट हैं, पितृ दोष आपके ऊपर लग चुका है, तो आप कितनी भी कोशिश कर लेना, कितनी भी मेहनत कर लेना, जीवन में आपको सफलता नहीं मिलने वाली है, चाहे आप कितनी भी मेहनत कर लेना। अगर पितृ आपसे प्रसन्न है तो आप थोड़ी भी मेहनत करोगे तो आपको लाभ मिलेगा, पुत्र की प्राप्ति होगी, धन की प्राप्ति होगी, व्यापार अच्छा चलेगा, हर प्रकार की आ रही रुकावटें परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो आपको नियम बना लेना है। शास्त्रों के हिसाब से वैसे कहा गया है कि जो आप कमाते हैं उससे दस परसेंट पितरों के नाम से और देवों के नाम से व अतिथियों के नाम से रखना चाहिए। इससे पितृदोष, जो पितृ ऋण है, ऋषि ऋण है और देव ऋण है, जो तीन ऋण इंसान के ऊपर होते हैं, उनकी शांति हो जाती है। अगर आप प्रत्येक अमावस्या को पितरों की पूजा करते हैं तो इससे पितृदोष दूर हो जाता है। नियमित रूप से अगर आप देव पूजन करते हैं, अपने इष्ट देवता का पूजन करते हैं, यज्ञ अनुष्ठान करते हैं, हवन करवाते हैं घरों में, इससे देव ऋण की पूर्ति हो जाती है। और जो हम अतिथियों की आदर सत्कार करते हैं, दान पुण्य करते हैं, इससे ऋषि ऋण की पूर्ति हो जाती है। तो ये तीन ऋणों की पूर्ति करना बहुत ही जरूरी है अगर आपको हर प्रकार का सुख और वैभव चाहिए और अंत में मोक्ष चाहिए। सोमवती अमावस्या का बड़ा महत्व है। सोमवार के दिन पड़ने वाली अमावस्या को कहते हैं सोमवती अमावस्या। एक तो भगवान शिव का दिन हो गया, दूसरा पितरों का दिन हो गया, तीसरा भगवान विष्णु की पूजा का दिन हो गया। तो तीन पूजाएं इस दिन होती हैं मेन रूप से। सबसे पहले गंगा स्नान का महत्व होता है। सुबह स्नान करते समय जल में गंगा जल डाल के स्नान करें। उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ दें। नियम बना लीजिए, सूर्य देव को प्रतिदिन अर्घ देना है और अमावस्या के दिन तो अवश्य सूर्य देव को अर्घ देना चाहिए। इससे जीवन में आ रहे कष्ट दूर हो जाते हैं। छोटी छोटी जो बातें हैं इनको जीवन में ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। जब आप सूर्यदेव को अर्घ दे लें, उसके बाद आपको अपने इष्ट देवता की पूजा करनी है। आपके इष्ट देवता भगवान विष्णु हैं, आपके इष्ट देवता भगवान शिव हैं। शिव की तो पूजा इस दिन करनी ही करनी है। महाकाल भोलेनाथ की तो पूजा इस दिन होती होती है। अगर आप भगवान विष्णु की भी इस दिन पूजा करते हैं तो आपको बड़ा लाभ मिलेगा।
इस दिन गाय के दूध से भगवान शिव का अभिषेक करेंगे। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम आदि मंत्रों का जाप करते हुए आप शिव गायत्री मंत्र भी जप सकते हैं। अगर शरीर में कोई परेशानी है तो महामृत्युंजय मंत्र भी जप सकते हैं। आप गाय के दूध के अभिषेक के बाद में फिर गंगा जल से अभिषेक करेंगे और गंगा जल में तिल डाल करके अभिषेक करना है। अमावस्या के दिन गंगा जल में तिल डाल के भगवान शिव को अभिषेक कर दीजिए, जो भी आपके मन में कामना है वह पूरी हो जाएगी। उसके बाद में बेलपत्र चढ़ाएं, पुष्प चढ़ाएं, लेकिन इस दिन खीर का प्रसाद, गाय का घी डाल के खीर का प्रसाद भगवान शिव को जरूर समर्पित करना है। अगर आप खीर का प्रसाद भगवान शिव को समर्पित करते हैं तो मनोकामना आपकी अवश्य पूरी होगी। आपको जरूरी उपाय करना चाहिए। उसके बाद में भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाएंगे, फिर भगवान से प्रार्थना करेंगे जो भी आपके मन में कामना है। उसके बाद में पीपल वृक्ष की पूजा। अगला जो उपाय है, पीपल वृक्ष की अमावस्या के दिन और पूर्णमासी के दिन पीपल वृक्ष की पूजा का बड़ा महत्व होता है। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, वहां पर सफ़ेद मीठा चढ़ाएं। उसके बाद में पीपल वृक्ष की परिक्रमा करिए। 108 परिक्रमा बताई गई हैं अमावस्या के दिन की। अगर 108 परिक्रमा ना कर सकें तो आप 7 परिक्रमा अवश्य कर लीजिए, 21 परिक्रमा कर लीजिए, इससे विशेष लाभ आपको मिलेगा। उसके बाद में जाइए आप गौशाला। एक चीज़ और ध्यान देना है, पीपल वृक्ष के नीचे पितरों के नाम से जल चढ़ाना है। ओम पितृदेवताभ्यो नमः, ओम पितृदेवताभ्यो नमः, इस प्रकार मंत्र बोलकर पितरों के नाम से जल जरूर अर्पण करना है। जल जरूर अर्पण करना है आपको। ओम पितृदेवताभ्यो नमः, ओम पितृदेवताभ्यो तर्पणताम, ऐसा कहकर के पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाना है। हाथ में हरी कुशा लेंगे, या दुर्वादल लेंगे और आप चढ़ाना है। और घर पर भी पितरों की फोटो के सामने तर्पण करेंगे। पितरों के नाम से आप दान पुण्य करेंगे, पितरों के नाम से दान पुण्य करेंगे। और शिवलिंग पर इस दिन गेहूं के दाने जरूर चढ़ाने हैं आपको। खीर के प्रसाद से पहले गेहूं के दाने शिवलिंग पर जरूर चढ़ाने हैं, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। बेलपत्र के साथ चावल चढ़ाएं, खीर का प्रसाद चढ़ाएं, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। जब आप ये उपाय कर लें, ब्राह्मणों को भोजन जरूर कराएं, गौशाला चले जाएं और गौ माता को आप मीठा खिला करके आएं। जो भी आपके घर में बना हो वह खिला करके आएं, पूड़ी के ऊपर रख करके गौ माता की परिक्रमा करें। घर के मेन दरवाजे पर दीपक जलाएं, भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के सामने दीपक जलाएं, तुलसी माता के सामने दीपक जलाएं, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो ये उपाय बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। अगर अमावस्या के दिन आप ये उपाय करते हैं तो आपकी मनो अमावस्या मनोकामना पूरी होगी। साथ ही भगवान के सामने खीर का प्रसाद और नारियल का प्रसाद जरूर चढ़ाएं।
और वह प्रसाद आपको खाना चाहिए। पितरों के सामने खीर का प्रसाद चढ़ाएं, पितरों से आशीर्वाद मांगें और वह प्रसाद आप जरूर खाएं सभी परिवार वाले। इससे आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा, मनोकामना पूरी होगी। तो ये उपाय हैं, बहुत ही चमत्कारी हैं, प्रभावशाली हैं और इन उपायों को करने से आपको बड़ा लाभ मिलेगा। बात करते हैं भाग्यशाली राशियों के बारे में। कौन कौन सी राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं? सबसे पहली जो राशि है वह है mesh rashi. बहुत भाग्यशाली चल रही है इस समय। mesh rashi इस दिन बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली है। पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा, मनोकामना पूरी होगी। mesh rashi, vrashabh rashi, vrashabh rashi बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली है। कर्क राशि, singh rashi, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही ज़्यादा भाग्यशाली रहेंगी। इन राशि वालों को विशेष आशीर्वाद प्राप्त होगा क्योंकि ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी है। लेकिन उपाय सभी राशि वाले करें, इसका मतलब ये नहीं है कि इन राशि वालों को आशीर्वाद प्राप्त होगा तो दूसरों को नहीं होगा। कर्म करने से भाग्य बदल जाता। अगर आप उपाय करते हैं, अगर आपकी कुंडली में योग नहीं है, आपकी राशि में योग नहीं है, तब भी आपकी मनोकामना पूरी होगी, क्योंकि आप कर्म कर रहे हैं और अच्छे कर्म कर रहे हैं तो भाग्य तो बदलेगा। दोस्तों, जब भी अमावस्या आए, चाहे सोमवती अमावस्या आए या सादा अमावस्या आए, आपको ये उपाय करने ही करने हैं। अगर आप नियमित रूप से ये उपाय करते हैं तो फिर देखना कितनी जल्दी आपकी किस्मत बदलेगी और आपकी मनोकामना पूरी होगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम पितृदेवताभ्यो नमः जरूर लिखें। पितृदेवता आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। पितृदेवता आपके जीवन में आ रहे सारे कष्टों को दूर करेंगे और विशेष लाभ मिलेगा आपको। जो भी परेशानी है, जो भी दुख हैं, कष्ट हैं, सारी परेशानी कष्ट दुख दूर होंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम पितृदेवताभ्यो नमः, ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। महाकाल आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे और पितृदोष दूर होगा।